दिल्ली से देहरादून आने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने क्या किया, पुष्कर सिंह धामी ने किन किन महत्वपूर्ण नेताओं से मुलाकात की, इन मुलाकातों का क्या असर आने वाले समय में उत्तराखंड की राजनीति में हो सकता है, पुष्कर सिंह धामी ने क्या बयान दिया मीडिया कर्मियों को, उस बयान का क्या औचित्य है और उस बयान पर क्या-क्या सवाल खड़े हो सकते हैं, और साथ-साथ वो कौन सा सवाल था जिस सवाल से मुख्यमंत्री कन्नी काट गए। इन चार बिंदुओं पर मैं बात करने के लिए आपके सामने उपस्थित हूं, लेकिन हर बार की तरह मैं आग्रह करूंगा कि अपने प्रकरण पर मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आप तमाम सम्मानित दर्शक इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. उत्तराखंड में मंत्रिमंडल में फेरबदल को लेकर काफी सुगबुगाहट दिखाई दे रही है, चारों तरफ सुनाई दे रही है। मेल मुलाकातों का दौर चरम पर पहुंचने लगा है। पुष्कर सिंह धामी भी दिल्ली पहुंचे थे। गृह मंत्री या कह लीजिए बीजेपी के टॉप नेताओं में से एक अमित शाह से मुलाकात करने के बाद वो देहरादून लौट आए हैं। सबकी नजर पुष्कर सिंह धामी के आज के क्रियाकलापों पर थी कि पुष्कर सिंह धामी क्या करते हैं। पुष्कर सिंह धामी सचिवालय में थे, वहां पर कुछ सरकारी कामकाज पुष्कर सिंह धामी ने निपटाया, जो एक सामान्य प्रक्रिया है। लेकिन तब ज्यादा महत्वपूर्ण चर्चा होने लगी जब सचिवालय में मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के लिए कई महत्वपूर्ण लोगों का जमावड़ा लगने लगा। उत्तराखंड राज्य के प्रभारी हैं दुष्यंत गौतम, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं महेंद्र प्रसाद भट्ट, भारतीय जनता पार्टी में महामंत्री संगठन हैं अजय। इन चार लोगों की मुलाकात हुई, मतलब मुख्यमंत्री भी इस मुलाकात में शामिल थे। चार लोगों की मुलाकात हुई और यह मुलाकात चली है लगभग एक घंटे। इस मुलाकात को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि अमित शाह से मुलाकात के बाद इस तरीके की चर्चाएं बहुत आम हैं कि उत्तराखंड में अब मंत्रिमंडल में फेरबदल बहुत जल्दी होने जा रहा है। अब बात करते हैं मुख्यमंत्री के उस बयान की जो चर्चाओं में दिन भर रहा। मुख्यमंत्री जब देहरादून पहुंचे तो मीडिया ने उनसे सवाल दागे। कई सवाल सीधे-सीधे सरल शब्दों में पूछे गए। मुख्यमंत्री से पूछा गया कि दिल्ली में उनकी जो मुलाकात हुई है वो किस संदर्भ में हुई है। मुख्यमंत्री इस सवाल पर कन्नी काट गए। जो बात मुख्यमंत्री बता रहे थे वो बात मीडिया कर्मियों को हजम नहीं हो रही थी। और जब अमित शाह से राजनीतिक मसले पर बातचीत हुई तो उसकी कोई भी जानकारी पुष्कर सिंह धामी ने मीडिया कर्मियों को नहीं दी। सीधा-सीधा एक शब्द में मैं बात करूं, एक लाइन में मैं बात करूं तो कन्नी काट गए मीडिया के सवालों का।
लेकिन पुष्कर सिंह धामी ने एक महत्वपूर्ण बयान दिया जरूर है और इस बयान के कई मायने निकाले जा रहे हैं। पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि उन्होंने विधानसभा अध्यक्षा ऋतु खंडूड़ी से आग्रह किया है कि विधानसभा में जो भी कर्मचारियों की नियुक्ति किसी नेता की सिफारिश के जरिए हुई है उस पर कार्रवाई की जाए, उसे बर्खास्त किया जाए। सीधा-सीधा इशारा यह है। यह पुष्कर सिंह धामी की मांग है विधानसभा अध्यक्षा से। लेकिन यहां पर एक सवाल खड़ा होता है कि क्यों सिर्फ नेताओं के सिफारिश से लगे हुए अभ्यर्थियों को बाहर का रास्ता दिखाया जाए, जिन लोगों की भी नियुक्ति प्रक्रिया के तहत नहीं हुई है उन तमाम कर्मचारियों को बाहर का रास्ता क्यों नहीं दिखाया जा सकता। यह एक ऐसा बयान है जिस बयान पर आने वाले समय में कई तरीके की राजनीति हो सकती है और जो युवा, बेरोजगार युवा सड़कों पर है वो काफी आक्रामक रुख अपना सकते हैं सरकार के खिलाफ। अब एक और बड़ा सवाल यहां पर खड़ा होता है कि अगर मंत्रिमंडल में फेरबदल की चर्चाएं इतनी तेजी से चल रही हैं तो वो मंत्रिमंडल में फेरबदल कब होगा। हम सब जानते हैं कि अभी पितृपक्ष या श्राद्ध पक्ष चल रहा है और अगले कुछ दिनों बाद नवरात्रि का पावन पर्व शुरू होने जा रहा है। शुभ कार्यों के लिए नवरात्रि को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन अभी पंचायत चुनाव की प्रक्रिया गतिमान है हरिद्वार में, तो इस तरीके का संकेत भी है कि पंचायत चुनाव के बाद हो सकता है कि मतदान जो 26 तारीख को है उसके बाद मंत्रिमंडल में फेरबदल की जो संभावना है वो हो सकती है, या फिर नतीजे आने के बाद कई और लोगों की परफॉर्मेंस चेक होने के बाद भी मंत्रिमंडल में फेरबदल किया जा सकता है। इस बीच एक और खबर यह भी है कि कई विधायकों ने भी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मुलाकात की है, लेकिन उन विधायकों का नाम बताना अभी जरूरी नहीं है क्योंकि ये एक सामान्य शिष्टाचार मुलाकातें भी होती हैं और अपने-अपने क्षेत्र की, खासतौर पर विधानसभा क्षेत्र की कई समस्याओं को लेकर विधायक मुख्यमंत्री से मुलाकात करते रहते हैं। तो साथियों, ये चार पांच ऐसे बिंदु हैं जिन बिंदुओं पर आज पूरा घटनाक्रम देहरादून का रहा। तमाम राजनीतिक लोगों के नजरें भी पुष्कर सिंह धामी के क्रियाकलापों पर लगी हुई थी। हमने पूरे तफसील से चार बिंदु आपके सामने रखे जिन बिंदुओं पर सब लोग जवाब तलाशने की कोशिश कर रहे थे। साथियों, हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाने से पहले दो विशेष आग्रह है हमेशा की तरह। यह रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए और इस चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार।